नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे 10 मार्च की शिफ्ट थ्री का पेपर, ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। देखो पहला सवाल बहुत आसान सवाल, जब भी आपको a plus B plus C बराबर जीरो दिखे तो A cube plus B cube plus C cube बराबर है। इसका रीजन होता है सभी को पता होगा, क्योंकि A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का फार्मूला होता है A plus B plus C और ब्रैकेट में A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. तो इसकी तो वैल्यू हमको जीरो दे दी, तो ये तो पूरा टर्म जीरो हो जाता है, ये उठ के इधर आ जाता है three A B C answer. अगला सवाल, तीन क्रमागत सम संख्याओं का योग इतना है, सबसे छोटी और सबसे बड़ी संख्याओं का योग गुणनफल क्या होगा। पहली संख्या वन होती है तो चलो वहां से लेके चलते, तो ये ए प्लस वन हो गया, फिर दो जोड़ेंगे तो A plus three A plus five, हमारी सम संख्याएं आ गई। इनका जोड़ दिया गया था वन टू सिक्स, यानी कि पाँच तीन आठ एक नौ, यानी कि थ्री ए बराबर वन ट्वेंटी सिक्स माइनस का नाइन, यानी कि थ्री ए बराबर कितना आ गया वन वन सेवन, यानी कि ए बराबर तीन त्रिका नौ, तीन एम सत्ताईस। अब यहाँ से देखो ए प्लस वन सबसे छोटी संख्या थी यानी कि चालीस, सबसे बड़ी ये थी यानी कि नौ पाँच चौदह चवालीस हो गया, यानी कि चार चौकू सोलह आंसर आ गया। अगला सवाल, पांच विषयों में से राकेश के पहले तीन विषयों में औसत अंक कितने हैं, अंतिम तीन विषयों में औसत अंक बयासी है, तीसरे विषय में उसके अंक छियासठ थे, तो सभी पांच विषयों में औसत अंक क्या होंगे। देखो सिंपल सी बात है, एक दो तीन चार पाँच, पहले तीन का दिया गया, लास्ट के तीन का दिया गया, यानी कि अगर उन दोनों को जोड़ेंगे तो ये तो एक ज़्यादा एक्स्ट्रा आ गया ना, यानी कि तीन गुणे पचहत्तर सम लिख रहे हैं, प्लस अगर तीन गुणे बयासी लिखते तो उसमें से छियासठ घटाना पड़ता, क्योंकि इस संख्या को हम डबल लिख चुके हैं, तो एक बार कम कर दिया, आप पाँच का भाग करना था इसमें, बस। तीन पंजे पंद्रह, तीन सत्ते इक्कीस, एक बाईस हो गया, तीन उन्नीस छः, तीन अट्ठे चौबीस, माइनस का छियासठ हो गया। तो यहाँ से करेंगे इसको ही घटा दो, यानी कि छः से छः गया जीरो हो गया, चौदह से छः गया आठ हो गया, एक सौ अस्सी, यानी कि पाँच बचा, बारह से आठ गया चार बचा, और एक से एक गया जीरो बचा, जीरो तो नहीं बच सकता है, कहाँ गलत कर दिया है। अच्छा जोड़ना है भाई, घटवा क्यों रहे हो, पाँच आठ दो दस की जीरो हाथ से लगा एक तीन एक चार हो गया, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच एकम पाँच, इक्यासी आंसर। साइन थीटा, देखो कॉस थीटा इधर ले आओ, टेन थीटा बना देगा, टेन थीटा बराबर रूट थ्री, यानी कि यहाँ से थीटा बराबर आ गया sixty degree. Sine square sixty root three by two, यानी कि तीन बटे दो का होल स्क्वायर, यानी कि चार हो गया, प्लस का एक बटे दो हो गया, कॉस थर्टी सिक्सटी की value two into cos sixty की वैल्यू वन अपॉइंट टू प्लस का पाँच, ये कैंसिल आउट हो गया, ऊपर बन गया तीन त्रिका नौ दो ग्यारह, चार दो चार दो चार पाँच एक छः चौबीस, ठीक है। अगला सवाल, विवेक सुबह आठ बजे सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से गति करना शुरू करता है, उसके चार घंटे बाद 120 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से नीरज उसी दिशा में गति करना शुरू करता है। निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? नीरज और विवेक पांच बज के छत्तीस मिनट पर शाम को मिले हैं। देखो शाम का कह रहा है, बिल्कुल भैया हम देखते हैं। अब यहाँ से देखो आठ बजे चला था, कौन चला था? विवेक, विवेक भाई साहब चल रहे हैं, और उसके चार घंटे बाद चला था अगला आदमी, वो 120 की चाल से, ये 70 की चाल से, और चार घंटे बाद यानी कि वो 12 बजे चल रहा है।
अब यहाँ से देखो चार चार घंटे तक इसने कुछ तो दूरी कवर की होगी, इसने चार घंटे में 280 किलोमीटर दूरी की। अब यही कवर करना है, अब करेगा कौन सी चाल से, सापेक्ष से, यानी कि 120 से 70 कम करेंगे, दोनों एक ही दिशा में जा रहे हैं ना, घटेंगी चालें, यानी कि 50 हो गया। यहाँ से करेंगे तो पचम पच्चीस और बचा तीन है, तीन बटे पाँच गुणा कर दो साठ का, क्योंकि मिनट में बना रहे, तो बारह तिया छत्तीस, पाँच घंटे छत्तीस मिनट बाद मिलेंगे। अब वो बारह बज गए थे, अब बारह बजे के बाद देखो यहाँ तो सुबह में चल रहे हैं, अब सुबह के बाद शाम ही तो आएगी, तो पाँच छत्तीस पे मिलेंगे, तो आंसर पहला सही है। दूसरा देखो चार बजे तक नीरज और विवेक दोनों द्वारा तय की गई कुल दूरी इतनी होगी। देखो चार बजे तक, यानी कि ये तो नीर विवेक है ना, ये आठ घंटे चलेगा, आठ घंटे में सत्तर की चाल से आठ सत्ते छप्पन, पाँच सौ साठ ये चलेगा। दूसरा कौन था, हमारा नाम तो भूल गया मैं तो भाई, नीरज। नीरज चलेगा कितना, केवल चार घंटे, तो चार घंटे एक सौ बीस की चाल से बारह चौक अड़तालीस, जीरो आठ से चौदह चार, हासिल लगा एक, छः चार दस, वन जीरो फोर जीरो, यहाँ तो एट्टी दे दिया। अगला सवाल देखो, ये पेपर में ही ऐसा प्रिंट था, मैं अपनी तरफ से कुछ भी गलत देना नहीं चाहता हूँ, मुझे माफ़ कीजिएगा इसके लिए। चलिए फिर फिर भी मैं पढ़ के बता देता हूँ। कह रहा हूँ length of direct common tangent is 24 centimetre for two circles whose radii are 16 centimeter and 6 centimeter. What is the distance between their centers? Simple देखो, अगर फार्मूला याद है तो आप बहुत जल्दी कर लोगे, नहीं याद है देखो मैं उनके लिए करके दिखा रहा हूँ, जरूरी नहीं हर चीज़ आप याद ही करके, ये फिगर इतनी बार बनाओ ना आपके दिमाग में रट जाएगा। ये हो गया 16, ये 6 हो गया, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट ये 24 हो गया। यहाँ से देखो इसको मिलाएंगे सेंटर, इस वाला जो है ना इसको इसको हमने कहा ऊपर क्या कर रहे हो, सब लोग नीचे घूम रहे हैं, तुम ऊपर अगले कहले में फोन लगाए घूम रहे हो, नीचे आ जाओ। ये भी 90 बनाएगा तो यहाँ पर भी, अब ये पूरा 16 था, यहाँ से यहाँ 6, तो ये कितना हो गया 10, ये हो गया 24, तो पाइथागोरियन से ये क्या हो गया 26। अगला सवाल, एक वस्तु का अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से 20% अधिक है, दुकानदार अपनी वस्तु को बेचने के लिए अधिकतम कितने परसेंट की छूट दे सकता है जिससे उसे कोई हानि ना हो? तो सोलह सही दो बटे तीन, ये याद कर लो, सोलह से दो बटे तीन परसेंट, बीस परसेंट, इस पे क्वेश्चन आते हैं बहुत। अगर वो यहाँ से कह देता पच्चीस परसेंट बढ़ाया जाता कितना कमी कर दें, तो आंसर बीस परसेंट। यहाँ बोला गया बीस परसेंट बढ़ाया जाए कितना कम कर दें, तो सोलह से दो बटे तीन परसेंट। अगर वो कह दे बीस परसेंट कम कर दिया जाता है कितना बढ़ाया जाए, तो पच्चीस परसेंट। समझ गए, याद कर लो। नहीं करना चाहते तो देखो बीस परसेंट को एक बटे पाँच, यानी कि पाँच से छः छः हो गई। अब फिर से यहीं पहुंचना है उसे, एक की छूट देनी पड़ी किससे, छः से, तो यहाँ से क्या हो गया सोलह से दो बटे तीन। अगला सवाल, नूतन को एक बैंक और एक ऐप के ऋण से दो प्रस्ताव मिले। ऐप ने 15% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज दर पर दो वर्षों के लिए दस हजार का प्रस्ताव दिया और बैंक ने समान दर पर तथा समान समय के लिए लेकिन साधारण ब्याज दर पर समान राशि का प्रस्ताव दिया। ब्याज के बीच अंतर ज्ञात कीजिए। देखो सिंपल सी बात यह है, दो साल का वो डिफरेंस पूछ रहा है, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज। डिफरेंस दो साल के फार्मूले का क्या होता है, आर अपॉन हंड्रेड की पावर टू। तो देखो डिफरेंस हमें निकालना है, पी हमको दिया गया है।
और आर अपॉन हंड्रेड यानी कि आर की वैल्यू पंद्रह गुणे पंद्रह और बटे हो गया हंड्रेड इंटू हंड्रेड, तो ये तो कैंसिल आउट हो गया, पंद्रह पंद्रह में दो सौ पच्चीस आंसर। अगला सवाल, किसी जीवा द्वारा वृत्त के केंद्र पर अंतरित उस कोण का मान क्या होगा यदि परिधि पर इस जीवा द्वारा अंतरित कोण छियासठ है, छियासठ का दो गुना। सिंपल सी बात है भैया, ये तो दिमाग में आ गया था एकदम से। जीवा ये है, परिधि पर ये कोण बन रहा है, ये छियासठ हो गया, यहाँ पर ये सेंटर पे बनाएगा तो उसका दो गुना बनेगा, छियासठ गुणे दो। अगला सवाल, एक जैकेट को इतने में बेचने पर अर्जित लाभ उसी जैकेट को इतने में बेचने पर हुए नुकसान के बराबर है। दस परसेंट लाभ अर्जित करने के लिए जैकेट का विक्रय मूल्य क्या होगा? देखो दस परसेंट का लाभ चाहिए तो एक सौ दस बटे सौ, यानी कि ग्यारह के डिविजिबिलिटी चेक करें क्या, नौ सात सोलह, पाँच दो सात नहीं होगा, नौ एक दस, छः चार दस हो सकता है, नौ पाँच चौदह, छः दो आठ नहीं होगा, नौ एक दस, पाँच पाँच दस, इन दोनों में से एक होगा। समझ गए। अब यहाँ से देखो, अब तो हमें कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, अगर बाई चांस मिल जाता तो हमारा गुड लक था, अभी तो बैड लक है, कोई बात नहीं, होती रहती ये चीज़ें। कभी भी लाभ और हानि बराबर हो, दोनों को जोड़ो, दो का भाग कर दो, कॉस्ट प्राइस आ जाता है। देखो कैसे आता है, अगर मान लो सीपी हमारा एक्स होता तो प्रॉफिट कैसे निकलता है, छियानवे दस माइनस का एक्स, और हानि कैसे निकलती, एक्स माइनस का छिहत्तर नब्बे। इन दोनों को क्या कह दिया, बराबर है, तो एक्स एक तरफ करेंगे टू एक्स और इधर छियानवे दस एक तरफ करेंगे तो ये छिहत्तर नब्बे हो गया। यही मैं कह रहा था, दोनों को जोड़ दो, दो का भाग कर दो, कॉस्ट प्राइस डायरेक्ट आएगा। तो जोड़ देते हैं दोनों को, यानी कि जीरो हो गया, नौ एक दस हो गया और सात छः तेरह के तीन हो गया, यहाँ से लगा एक हो गया, दस सात सत्रह हो गया, बटे कर दो दो, यहाँ से करेंगे दो अट्ठे सोलह, बचा कितना एक, दो छक्के बारह, दो पंजे दस हो गया। अब छियासी सौ पचास में ग्यारह बटे हमें दस करना था, तो ये तो जीरो जीरो चला गया, यहाँ से पाँच छः पाँच ग्यारह के एक, यहाँ से लगा एक, आठ से चौदह एक पंद्रह पाँच, यहाँ से लगा एक आंसर। अगला सवाल, थीटा बराबर इतना, बहुत सिंपल है, कोसेक फोर्टी फाइव की डिग्री दो हो जाएगा क्योंकि रूट टू होती है, यहाँ पर भी रूट टू, तो तीन दूनी छः चार दस आंसर। अगला सवाल, त्रिभुज की भुजाएं इतनी और इतनी दी गई हैं, इस त्रिभुज के परिवृत्त की त्रिज्या कितनी होती है? सिंपल फार्मूला आर बराबर A B C upon four delta. Delta यहाँ पर क्या है, त्रिभुज का क्षेत्रफल है और ए बी सी भुजाओं का गुणनफल है। तो यहाँ से देखो एक समद्विबाहु त्रिभुज है ये, यानी कि ये नौ है, ये नौ है, ये बारह हो गया। यहाँ से एक परपेंडिकुलर डालेंगे तो समद्विबाहु त्रिभुज में ये दो बराबर भागों में, तो ये तो सिक्स हो गया, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो पाइथागोरियन ट्रिपलेट यानी कि नौ का स्क्वायर माइनस छः का स्क्वायर यानी कि नौ छः पंद्रह और फिर नौ से छः गया तीन हो गया, तो इसको भी पाँच तिया पंद्रह, रूट से बाहर निकालेंगे तो थ्री रूट फाइव हो गया। बस अब वैल्यू निकाल लो, आसान सवाल होता है। इसका एरिया देखो फिर निकालना पड़ेगा ना, तो एक बटे दो आधार कितना हो गया ट्वेल्व हो गया, और हाइट कितनी निकाली थ्री रूट फाइव निकाली, तो यहाँ पर करेंगे एक बटे दो बारह गुणे तीन इंटू रूट पाँच, ठीक है। आसान है कैलकुलेशन करना अब तो अब तो सब समझ में आ गया होगा। यहाँ से करेंगे देखो बारह से बारह काट दो, फिर तीन तिरका नौ हो गया, यहाँ से करेंगे दो दूनी चार हो गया, अब बचा कितना, तीन बटे दो गुणे रूट पाँच, ठीक है, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस बचा, रूट पाँच का ऊपर नीचे गुणा कर दो तो हो गया सत्ताईस रूट पाँच बटे दस। अगला सवाल, दुकान एक, दुकान तीन, दुकान चार द्वारा, दुकान एक, दुकान दो, दुकान तीन, मतलब दो नहीं है, तीन और चार द्वारा कुल गेहूं, गेहूं को देखो कौन सा है, ये वेट, यानी कि ये लिखा है सोलह दशमलव पाँच, इधर लिख दें जिससे अच्छे से आप लोगों को दिखाई दे जाए। तीस हो गया, इसको लेना ही नहीं था, तीस क्यों लिख दे रहे भाई, कंफ्यूजन हो रहा है भाई, माफ करना, चौबीस। फिर यहाँ से देखो ये उन्नीस दशमलव पाँच जोड़ दो, पाँच पाँच दस की जीरो हासिल लगा एक हो गया, सात चार ग्यारह, ग्यारह नौ बीस की जीरो हासिल लगा दो, दो एक तीन, दो पाँच एक छः हो गया। अब सभी के हमको चावल चाहिए, चावल ही कह रहा सभी चार दुकानों द्वारा बेची गई कुल चीनी का, चीनी कौन सी है भाई साहब, ये शुगर है, यानी कि बारह दशमलव पाँच, पंद्रह दशमलव तीन और फिर ये हो गया तुम्हारा बीस, और फिर बचा कितना बत्तीस दशमलव दो, तो पाँच तीन आठ, आठ दो दस की जीरो हासिल लगा एक तीन, पाँच तीन आठ, आठ दो दस की जीरो हासिल लगा एक हो गया, दो एक तीन दो पाँच तीन आठ हो गया। अब कह रहा था चीनी का कितना परसेंट है, इसका एक्स परसेंट है, बस बीस चौकू अस्सी हो गया, बीस पंजे सौ हो गया, इधर करेंगे तो पंद्रह चौकू साठ, पंद्रह पना पचहत्तर आंसर। अगला सवाल, एक वृत्त की त्रिज्या इतनी है, जीवा ए बी द्वारा इस वृत्त के केंद्र में बनाया गया कोण साठ डिग्री है, तो इस जीवा की लंबाई कितनी होगी बताओ, अठारह ही होगी। क्यों होगी भैया, मान लो एक जीवा है, इससे केंद्र पे कोण बना दिया उसने साठ, तो साठ बना दिया तो ये तो रेडियस हो गई, ये दोनों भुजाएं बराबर होंगी तो ये दोनों कोण भी बराबर होंगे। कोण त्रिभुज का 180 होता है, साठ तो हो चुका, बचा कितना 120, दो भागों में बांट दो तो ये भी साठ, ये भी साठ, तो ये अठारह हो गई, ये अठारह हो गई, तो ये भी अठारह। अगला सवाल, आयुष और अभिषेक का वजन आठ अनुपात पाँच के अनुपात में है। अभिषेक का वजन चालीस परसेंट बढ़ जाता है और आयुष और अभिषेक दोनों का कुल वजन साठ प्रतिशत बढ़ जाता है। देखो यहाँ से अस्सी ले लो, पचास ले लो, ये आयुष है, ये अभिषेक है, ठीक है। अब अभिषेक का वजन बढ़ गया चालीस परसेंट, चालीस परसेंट मतलब एक सौ चालीस करेंगे तो चौदह पंजे सत्तर हो गया, ठीक है। इसका दोनों का यानी कि एक सौ तीस था, आयुष और अभिषेक का दोनों का साठ परसेंट बढ़ गया, साठ परसेंट बढ़ गया तो सोलह तीन अड़तालीस, सोलह एकम सोलह चार बीस, दो सौ आठ हो गया। यदि कुल वजन एक सौ चार के जी हो जाता है, एक सौ चार के जी हो जाता है, अच्छा ठीक है ना, कुल वजन एक सौ चार हमारे हिसाब से दो दो सौ आठ हुआ, दो सौ आठ की वैल्यू एक सौ चार दे दी, तो वृद्धि के बाद आयुष का वजन क्या होगा। देखो इसका x मान लो, x plus सत्तर बराबर दो सौ आठ है। तो यहाँ से x बराबर कितना आ जाएगा आठ, दस से सात गया तीन बचा एक सौ अड़तीस हो जाएगा। इसी की तो वैल्यू हमको निकालनी थी। इसका देखो कितना हो रहा है, एक बटे दो गुना हो रहा था, इसका भी एक बटे दो गुना करेंगे तो दो छक्के बारह, दो में अठारह, आंसर आ गया। अगला सवाल करते हैं, साइन सी प्लस डी बराबर इतना, सेक बराबर इतना दिया, तो देखो सी माइनस डी, ये सेक में किसकी वैल्यू होती है ये वाली तीस डिग्री की, यानी सी माइनस डी तीस हो गया, यानी कंपेयर करने यानी कि सी और डी का डिफरेंस तीस चाहिए, यानी कि इसका डिफरेंस तीस है बिल्कुल है, इसका डिफरेंस तीस है नहीं है, इनका डिफरेंस तीस है नहीं है, इनका डिफरेंस तीस है बिल्कुल है, यानी कि दो ऑप्शन मिले। साइन में ये किसकी वैल्यू होती है साठ डिग्री की, यानी कि सी प्लस डी हमें साठ चाहिए, इन दोनों का सम साठ है, नब्बे हो रहा है, ये भी गलत आंसर। क्यों हमें सॉल्व करना है। एल और एम के संयुक्त वेतन, एल और एम के संयुक्त वेतन पी और क्यू के संयुक्त वेतन से अनुपात क्या है, तो यहाँ से जीरो पाँच आठ तीन ग्यारह, इधर हो गया जीरो पाँच छः चार दस, जीरो से जीरो पाँच दूनी दस तेईस हो गया, पाँच दूनी दस पाँच एकम पाँच। अगला सवाल देखो कह रहा है के वन सभी पांच स्कूलों में पुरुषों की शिक्षकों की कुल संख्या, के टू में सभी महिला शिक्षकों की कुल संख्या, के वन माइनस के टू चाहिए, तो हमें के वन और के टू से घटाना है, तो ये तो हमारा जीरो हो गया, इनसे हमें कोई पंचायत नहीं है। यहाँ से देखो के वन और ये घटाते तो हमें कितना दे देते अस्सी, यहाँ से घटाते तो ये हमको कितना देते थे सौ, यहाँ से अगर हम घटाते ये बीस देता, यहाँ से घटाते तो ये माइनस का चालीस देता, क्योंकि हमें के वन से के टू घटाना है। तो यहाँ से देखो इनको सबको जोड़ते हैं, एक सौ अस्सी और बीस कितना हो गया दो सौ, दो सौ से चालीस हटा देंगे साठ आंसर। अगला सवाल करते हैं एक सौ साठ। एक मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात इतना है, मिश्रण में थोड़ा दूध मिलाया जाता है जिससे दूध और पानी का अनुपात दो अनुपात एक हो जाता है, प्रारंभिक मिश्रण के कितने परसेंट दूध मिलाया गया है? तो यहाँ से एक चीज समझो, मिलाया क्या गया भैया दूध, पानी तो नहीं मिलाया गया ना, तो पानी यहाँ पर तो देखो एक अनुपात चार था पहले, मिलाया क्या गया उसमें मिल्क मिलाया गया है, ठीक है। रेशियो क्या हो गया दो अनुपात एक हो गया। तो यहाँ पर ये मिल्क है, ये वाटर है, तो पानी तो सेम रहना चाहिए ना, तो पानी सेम रखने के लिए यहाँ पर चार तो चार का गुणा करना पड़ेगा नीचे वाले रेशियो में सेम करने के लिए, तो ये चार हो गया, ये आठ हो गया। अब हमारे हिसाब से देखो मिल्क कितना मिलाया गया है भैया, हमारे हिसाब से सात मिलाया गया है, और स्टार्टिंग में टोटल मिश्रण कितना था पाँच था, यानी कि पाँच का कितना परसेंट हो गया, तो यहाँ से पाँच दूनी दस किया, सात दूनी चालीस, एक सौ चालीस परसेंट। अगला सवाल, सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले तीन वृत्त इस प्रकार रखे गए हैं, प्रत्येक वृत्त अन्य दो वृत्तों को स्पर्श करता है, इन तीनों वृत्तों द्वारा घेरे गए क्षेत्र का क्षेत्रफल क्या होगा। देखो ये इस तरीके से सर्किल बने हुए आपके, तीनों एक दूसरे को टच कर रहे हैं, इस भाग का एरिया पूछा है, इनके सारे सेंटर मिला दो।
ठीक है, ये सात था, ये सात, ये सात, ये सात, ये सात, ये सात, ये यानी कि ए कितनी आ गई चौदह, किसकी समबाहु त्रिभुज बन गया। यानी कि समबाहु त्रिभुज की एरिया में से ये सेक्टर वाले एरिया, देखो जो मैं कर रहा हूँ किससे, ब्लू कलर से, यानी कि ये वाला हटा दें ये तीनों पार्ट, तो हमारा काम हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, कोई कहने वाली बात ही नहीं है। यानी कि इसका एरिया जब टू दो भुजा होती समबाहु त्रिभुज की तो एरिया इतना होता, अब चौदह हो गई, क्या गुना हुआ सात गुना, यानी कि उनचास रूट थ्री हो गया। उनचास रूट थ्री से हम ये माइनस करेंगे। अगर मान लो पूरा सर्किल बन रहा होता, पूरा सर्किल बन रहा होता, रेडियस सात होती तो एरिया एक सौ चौवन होता, यही तो होता। यानी कि ये पूरे भाग का, यानी कि ये ये जो एरिया आता है वो 360 डिग्री बराबर एक सौ चौवन होता है। यहाँ पर देखो कितना एंगल बन रहा है, यहाँ पर देखो सारे कोण बराबर होंगे, त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180, यानी कि आधा बन रहा है, यानी कि 77 होगा, माइनस सतहत्तर कर दो। ठीक है, अगला सवाल करते हैं। यहाँ से देखो ये तो बहुत आसान है, दोनों तरफ माइनस का दो कर दो, इधर बन गया formula x minus one upon x whole square, ये सिक्स का होल स्क्वायर, तो x minus one upon x बराबर छः। अगला सवाल, यहाँ से देखो ये एक आपका इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर इस तरीके से कभी भी लिखा हो ए क्यू प्लस का वी क्यू अपॉन में ए स्क्वायर प्लस का वी स्क्वायर माइनस का यहाँ पर के रहने दो, बराबर लिखा हो ए प्लस बी, कभी भी लिखा हो तो यहाँ पर के बराबर हमेशा होगा ए इंटू बी। लिख के ले लो, ये ये लिख लो, ये बहुत पूछा गया है इस बार एसएससी में, बहुत पेपरों में ये पूछा गया है, हमेशा याद रखना। क्यों होता है ऐसा समझ लो, क्योंकि देखो यहाँ से अगर इसको हम ओपन करते तो ए प्लस बी करते और अंदर क्या आता ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर माइनस का ए बी अपॉन में हो जाता ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर माइनस का के बराबर ए प्लस का बी। ये तो कैंसिल आउट हो गया, यहाँ से ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर माइनस का ए बी बराबर ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर माइनस का के, ये तो कैंसिल आउट हो गया, माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो गया, तो के बराबर क्या आ गया, ए बी आ गया, यानी कि पंद्रह चौकू साठ आंसर। अगला सवाल, आय बराबर देखो ये दिया, ये तो होता है, ये दिया गया था, कुल आय कुल व्यय से कितना अनुपात है, यानी कुल आय निकालने के लिए सबको जोड़ना पड़ेगा। चलो भैया सबको जोड़ लेते, देखो जीरो जितने हैं ना, हमें रेशियो बनाना ना, तो जीरो तो जितने भी है वो सब काट दो, यानी कि जीरो से हमें कोई पंचायत नहीं है यहाँ पर, क्योंकि हमें रेशियो बनाना अल्टीमेटली, तो हमें जीरो से क्या मतलब है। देखो यहाँ से छः चार दस, दस और ग्यारह इक्कीस, इक्कीस और सात कितना हो गया अट्ठाईस, अट्ठाईस और नौ कितना हो गया सैंतीस, सैंतीस और छः छः कितना हो गया तैतालीस, तैतालीस और छः कितना हो गया तैतालीस और छः उनचास, चौवन, चौवन और सात सात सौ है ना, चौवन और सात इकसठ, इकसठ और तीन यानी कि चौहत्तर हो गया टोटल।
अब केवल किसको जोड़ना, अब हमको इनको जोड़ना है, यानी चार सात चार ग्यारह, ग्यारह छः सत्रह हो गया, सत्रह पाँच बाईस हो गया, बाईस और तीन यानी कि पच्चीस पैंतीस हो गया, आंसर आ गया। ठीक है, अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सबसे छोटा है? देखो कुछ नहीं, पावर में बारह का गुणा कर दो, यानी कि चौदह के पावर तीन हो गया, बारह के पावर छः, सोलह के पावर दो, पच्चीस की पावर एक हो गया, सबसे छोटा। अगला सवाल, पी अकेले काम को दस दिनों में कर सकता है, क्यू अकेले उसी काम को पंद्रह दिनों में, काम को चार दिनों में पूरा करने के लिए आर को काम पर रखा गया जाता है, आर अकेले उस काम को काम को पूरा करने के लिए कितने दिनों में करेगा? तो समझ लो बात को, पी दस, क्यू पंद्रह, और फिर यहाँ पर चार दिन में आर को, यानी कि P plus Q plus R हो गया, ये कितने दिन में, चार दिन में हो रहा है। एलसीएम लेंगे साठ, छः हो गया, पंद्रह चौकू साठ हो गया, और यहाँ से करेंगे पंद्रह चौकू साठ हो गया। अब यहाँ से देखो छः चार दस, इन दोनों का दस है तो इसकी इफिशियंसी पाँच आ गई, पाँच से इसमें भाग कर देंगे पूरे काम में बारह, आंसर आ गया। अगला सवाल, चलिए फिर दस मार्च की आपकी शिफ्ट थर्ड कंप्लीट हो गई, यानी कि दस मार्च की शिफ्ट थ्री कंप्लीट हो गई है। किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो आपके पास नंबर है nine nine one nine two nine three nine seven seven, आप उस पर भेज दीजिएगा। और अगर जैसे वीडियो से रिलेटेड है तो वहाँ पर मार्क भी करते हैं कि ये कैसे हुआ, इसका थोड़ा डाउट है, मैं ऐसे कर रहा हूँ, मेरे से क्यों नहीं बन रहा, आपका ऐसे कैसे आ रहा है, इस तरीके से पूछ सकते हैं। बाकी अपने भी डाउट भेज दीजिए, जैसे ही मुझको टाइम मिलता है मैं भेज देता हूँ सोल्यूशन जरूर, कैसे नहीं कैसे करके, या अपने किसी दोस्त से सॉल्व करवा लूँगा, मुझे नहीं आता होगा किसी से पूछ के, कैसे भी आपको सोल्यूशन मिल ही जाता है। लेकिन ये नहीं कि लेके बैठ गए कैट की बुक का या किसी का, भैया टेस्ट टेस्ट मत लो, हम मुझे कुछ नहीं आता इतना, जितना आता है वो सिलेबस से रिलेटेड आप पूछ लो, बस इतना बहुत है। ठीक है, चलो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।